वहीं आगे बढ़े और खबर आ रही है जम्मू कश्मीर से। यहाँ पर राजौरी के घने जंगलों में आतंकियों के खिलाफ सुरक्षा बलों का ऑपरेशन सातवें दिन भी जारी है। आपको बताएं कि 21 दिसंबर को डेरा गली इलाके में घात लगाकर किए गए हमले में सेना के चार जवान शहीद हो गए थे। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज राजौरी जा सकते हैं। यहां वो सात दिन से चले आ रहे आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन की जानकारी ले सकते हैं। इससे पहले सेना प्रमुख मनोज पांडेय भी कल पहुंचे थे। आपको बताएं कि राजौरी और पुंछ जिले में इंटरनेट सेवाएं फिलहाल बंद हैं। ड्रोन और हेलीकॉप्टर की मदद से आतंकियों की खोज की जा रही है। जी मीडिया संवाददाता रजत वोहरा इस वक्त पूरी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ है। रजत, सातवें दिन भी सेना का ऑपरेशन राजौरी में जारी है। वहां पर अभी फिलहाल सातवें दिन आपके पास क्या अपडेट है और साथ ही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह वहां पर निगरानी यहां पर आ सकते हैं?
जी बिल्कुल स्वाति, पिछले सात दिनों से लगातार ये आतंक विरोधी अभियान राजौरी और पुंछ के इन जंगलों में चलाया जा रहा है, खासतौर पर बफलियाज और डीकेजी यानी कि देरा की गली इलाके में, जहां पर तीन से लेकर चार आतंकियों ने 21 दिसंबर को सेना के दो वाहनों पर हमला किया था और उसमें पांच सेना के जवान शहीद हुए थे। आपको बता दें कि केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का दौरा जो है वो संभावित है कि आज या कल में वो राजौरी पुंछ के इन इलाकों में आ सकते हैं। साथ ही जम्मू में भी एक महत्वपूर्ण सिक्योरिटी रिव्यू मीटिंग भी कर सकते हैं। आपको बता दें कि कल इससे पहले जो जनरल मनोज पांडे हैं सेना प्रमुख, वो भी राजौरी और पुंछ के इलाके में पहुंचे थे। पांच महत्वपूर्ण बातें जो इस पूरे विजिट की उनके रही वो मैं दर्शकों के साथ भी साझा करना चाहूंगा। नंबर पांच की अगर हम बात करें तो आर्मी चीफ ने उस घटनास्थल का दौरा किया, उस इलाके का दौरा किया जहां पर पिछले सात दिनों से ये ऑपरेशन जारी है और सुरक्षा बलों को किस तरह से ऑपरेशन में आगे बढ़ना है उसकी भी उसके भी इंस्ट्रक्शंस जाहिर किए। नंबर चार अगर मैं बात करूं तो जम्मू जो केंद्र मनोज पांडे हैं उन्होंने साफ तौर पर उन साथियों से भी, उन जवानों के साथियों से भी मुलाकात की जिन्होंने इस इसमें शहादत पाई है, उनका मनोबल भी बढ़ाया और साथ ही साथ northern chief of chief of northern command के से भी मुलाकात की उपेंद्र द्विवेदी से, साथ ही साथ सिक्सटीन कोर के कमांडर से, और कहा कि किस तरह से आगे बढ़ना है। नंबर तीन की अगर मैं बात करूं तो आतंक विरोधी अभियानों को तेज करने की इंस्ट्रक्शंस उन्होंने दी। नंबर दो सबसे महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही कि जो घुसपैठ की कोशिशें लगातार आतंकियों द्वारा बढ़ाई जा रही हैं उसको किस तरह से रोकना है, उसके लिए स्ट्रेटजी तैयार करने की जरूरत है। और महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण बात नंबर एक में बात करूं तो एसओपीज यानी कि जो स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर है उसको फॉलो करने की बात जो है वो यहां पर की गई है। तो साफ तौर पर जनरल मनोज पांडे का दौरा काफी महत्वपूर्ण था और उम्मीद ये जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में सेना की स्ट्रेटजी में भी बदलाव होगा और जिस तरह से आतंकी 25 से लेकर 30 आतंकी इस इलाके में एक्टिव हैं उन्हें जल्द से जल्द ढेर कर कर, उन्हें न्यूट्रलाइज कर कर इस इलाके को खाली कराकर पूरी तरह से आतंक मुक्त किया जाए, इस पर तेजी से काम किया जा रहा है।